Hello friends, welcome back our YouTube channel be on science. Friends, हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं class 10th का ज्योग्राफी, उसका हम लोग संपूर्ण पाठ का हल देख रहे हैं, साथ ही मुख्य बिंदु। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग देखेंगे इकाई 4 परिवहन संचार एवं व्यापार। इसमें फ्रेंड्स पाठ के जितने भी क्वेश्चन आंसर है देखेंगे और साथ में इसका महत्वपूर्ण बिंदु भी देखेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर अभी आप तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, वीडियो को एक अच्छा सा लाइक दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। देखिए, दिया हुआ है स्वतंत्रता प्राप्ति के समय देश में सड़कों की कुल लंबाई कितनी थी? तो इसका उत्तर हो जाएगा 3.88 लाख किलोमीटर। आगे है, पक्की सड़कों की लंबाई की दृष्टि से प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है? तो उत्तर हो जाएगा महाराष्ट्र। आगे दिया हुआ, निम्नलिखित में से कौन सड़कों का एक वर्ग नहीं है? तो इसका उत्तर हो जाएगा स्वर्णिम त्रिभुज राजमार्ग। नेक्स्ट है, भारत के किन शहरों में मेट्रो रेल सुविधा उपलब्ध है? तो ऑप्शन में जो दिया है तो उसका आंसर हो जाएगा कोलकाता एवं दिल्ली। आगे दिया हुआ फ्रेंड्स, किस वर्ष इंडियन एयरलाइंस को इंडियन नाम दिया गया? तो इसका उत्तर हो जाएगा 2005। आगे दिया हुआ है, भारतीय अंतर्देशीय जल मार्ग प्राधिकरण प्राधिकरण का गठन किस वर्ष किया गया था? तो 1986 में किया गया था। आगे, इंदौर पत्तन किस राज्य में स्थित है? तो तमिलनाडु में स्थित है। आगे दिया हुआ है, भारत को कुल कितने जोन क्षेत्रों में बांटा गया है? तो 8 जोन क्षेत्रों में बांटा गया है। देश में कितने विशेष आर्थिक प्रदेश विकसित हैं? तो 10 हैं। फाल्टा विशेष आर्थिक क्षेत्र कहाँ पर स्थित है? तो पश्चिम बंगाल में स्थित है। आगे दिया हुआ है फ्रेंड्स लघु उत्तरीय प्रश्न, इसका उत्तर हो जाएगा भारत में सड़कों को प्रादेशिक वितरण का वर्णन प्रस्तुत कीजिए। तो इसका आंसर हो जाएगा भारत में सड़कों का प्रादेशिक वितरण विभिन्न विभिन्न प्रकार के हैं। पक्के सड़कों की लंबाई की दृष्टि से भारत में महाराष्ट्र का पहला स्थान है। यहाँ 2 से 70 लाख किलोमीटर लंबी पक्की सड़कें हैं। इसके बाद उत्तर प्रदेश एवं उड़ीसा का दूसरा एवं तीसरा स्थान होता है। इन सड़कों की कुल लंबाई जो है दो दशमलव चार सात लाख एवं दो दशमलव तीन छः लाख किलोमीटर है। पक्की सड़कों की सबसे कम लंबाई वाला राज्य लक्षद्वीप है। यहाँ मात्र एक किलोमीटर लंबी पक्की सड़कें हो है। सड़कें के घनत्व के दृष्टि से केरल प्रथम स्थान पर है। पूरे देश में सड़कों का सर्वाधिक घनत्व दिल्ली का है। आगे है फ्रेंड्स, भारतीय रेल परिवहन की प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख लिखिए। तो इसका उत्तर दिया हुआ है, भारतीय रेल परिवहन की मुख्य विशेषताएं छोटे शहरों में महानगरों एवं बड़े शहरों से जोड़ने के लिए जन शताब्दी एक्सप्रेस गाड़ियां चलाई जा रही है। आगे है, इकतीस मार्च 2006 तक भारतीय रेलवे में चौवालीस भाप इंजन, सैंतालीस सौ तिरानवे डीजल इंजन और इकतीस सौ अट्ठासी विद्युत इंजन काम कर रहे थे। ट्रेनों की दुर्घटना को रोकने के लिए इंजनों में रक्षा कवच ए सी डी की व्यवस्था की गई है। एक अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से रेल मंत्रालय ने रेल यात्री बीमा योजना शुरू की है। कोलकाता एवं दिल्ली में मेट्रो रेल के तहत भूमिगत रेल की सेवा दी जा रही है। पूर्वोत्तर राज्यों में मेघालय एकमात्र ऐसा राज्य है जहां रेल मार्ग नहीं है। रेल संपत्तियों एवं रेल मंत्रियों की सुरक्षा के लिए जी आर एफ पी एवं आर पी एफ की व्यवस्था है। विश्व की सबसे अधिकृत विद्युतीकृत रेलगाड़ियाँ रूस के बाद भारत में ही चलती है। भारत के विभिन्न डाक चैनल का संक्षेप में वर्णन दीजिए। इसका उत्तर हो जाएगा, भारत में छह प्रकार के डाक चैनल हैं। पहला राजधानी चैनल, यह चैनल नई दिल्ली से छह विशेष राज्यों की राजधानी के लिए डाक सेवा है, जिसके लिए पीले रंग की पत्र पेटियां प्रयोग में लाई जाती है। आगे है मेट्रो चैनल, यह चैनल बेंगलुरु, कोलकाता, चेन्नई, दिल्ली, मुंबई एवं हैदराबाद के लिए डाक सेता है। इसके लिए पत्र पेटियों का रंग नीला होता है। आगे है ग्रीन चैनल, स्थानीय पिन कोड अंकित डाक पत्रों के को हरे रंग वाली पत्र पेटी में डाला जाता है। आगे है दस्तावेज चैनल, समाचार पत्रों एवं विभिन्न प्रकार को भेजने के लिए यह डाक सेवा है। आगे भारी चैनल, यह डाक सेवा बड़े व्यावसायिक संगठनों के डाक पत्रों के लिए उपलब्ध है। व्यापार चैनल, यह डाक सेवा छोटे व्यापारिक संगठनों के डाक पत्रों के लिए उपलब्ध है। आगे दिया हुआ है, भारत की निर्यात एवं आयात वाली वस्तु का उल्लेख कीजिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा, पहले तो निर्यात का देखते हैं। इंजीनियरिंग सामान, रत्न और आभूषण, रसायन, वस्त्र, कृषि, अयस्क एवं खनिज भारत विदेशियों को निर्यात करता है। आयात पेट्रोलियम, मशीनरी, इलेक्ट्रॉनिक सामान, सोना, चांदी, उर्वरक, रसायन एवं अलौह वस्तुएं, धातुएं भारत एवं विदेश से आयात करता है। आगे दिया हुआ है, भारत के प्रमुख राष्ट्रीय जलमार्गों के बारे में लिखिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा, भारत में पांच अंतर्राष्ट्रीय जलमार्ग हैं। पहला राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक, यह इलाहाबाद से हल्दिया के बीच जो है 1620 किलोमीटर की लंबाई में है। दूसरा राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या दो है, यह जो है सदिया से धुतरी तक अठारह आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर की लंबाई में ब्रह्मपुत्र नदी में विकसित है। इसका उपयोग भारत और बांग्लादेश के साझेदारी में करते हैं। आगे दिया हुआ राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या तीन, कोलम और केतापुरम 205 किलोमीटर लंबा यह जलमार्ग पंपाकारा तथा उद्योग मंडल नहरों सहित पश्चिमी नहर के में विकसित है। राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या चार, यह गोदावरी कृष्ण नदियों के सहारे दस सौ पंचानवे किलोमीटर में फैला जलमार्ग है। पांडुचेरी काकीनाडा नहर के सहारे यह जलमार्ग आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु एवं पांडुचेरी में फैला हुआ है। राष्ट्रीय मार्ग जल संख्या पाँच, यह जलमार्ग उड़ीसा राज्य में ईस्ट फोर्स कनाल, मताई नदी, ब्राह्मणी नदी एवं महानदी डेल्टा के सहारे 623 किलोमीटर की लंबाई में विकसित की जा रही है। आगे दिया हुआ दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, इसमें पहला प्रश्न है, भारत के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की विशेषताओं का वर्णन करिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा, वर्तमान समय में विश्व के सीमा देश के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर निर्भर कर रहा है। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद देश में औद्योगिक एवं आर्थिक विकास तेजी से हुआ है। भारत का अधिकांश व्यापार रूस, अमेरिका, यूके से होता है। भारत की इंजीनियरिंग सामान, रत्न और आभूषण का विशेष में निर्यात करता है। पेट्रोलियम, मशीनरी, इलेक्ट्रॉनिक सामान विदेशों से आयात करता है तथा भारत एशिया का पहला देश है जो निर्यात संसाधन क्षेत्र के महत्व को पहचाना है। निर्माण समय में भारत अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर फर्स्ट पेयर महाशक्ति के रूप में उभर रहा है। सूचना प्रौद्योगिकी के व्यापार से भारत अधिक विदेशी मुद्रा अर्जित कर रहा है। दूसरा क्वेश्चन है, भारत में पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के सड़कों का विस्तृत वर्णन दीजिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा, भारत में पांच प्रकार की सड़कें हैं। राष्ट्रीय राजमार्ग, यह राजमार्ग देश के विभिन्न भागों एवं आपस में जोड़ने का काम कर रहा है। यह देश के एक छोर से दूसरे छोर तक फैली है। यह देश का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। दूसरा राजमार्ग, यह राजमार्ग राज्य के जिला के जिला मुख्यालयों से जोड़ने का काम करती है। देश में ऐसे सड़कों की लंबाई चार प्रतिशत है। आगे है जिला राजमार्ग, यह सड़क राज्य के विभिन्न जिला मुख्यालयों एवं शहरों को मिलाने का काम करती है। ग्रीन ग्रामीण सड़कें, ये सड़कें विभिन्न गांव को एक दूसरे से जोड़ने का काम करती है। इसके अंतर्गत देश के कुल सड़कें का अस्सी प्रतिशत भाग शामिल है। इन सड़कों का विकास प्रधानमंत्री सड़कों के अंतर्गत किया जाता है। आगे है सीमांत सड़कें, भारत में सड़कों का निर्माण एवं रख रखाव सीमा सड़क संगठन करता है। इनका गठन 1960 ईस्वी में किया गया है। भारतीय अर्थव्यवस्था में परिवहन एवं संचार साधनों की महत्ता को स्पष्ट कीजिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा, भारत अर्थव्यवस्था में परिवहन एवं संचार के महत्वपूर्ण साधन रहा है। डाक सेवा के बाद संचार का सबसे प्रचलित साधन भू संचार साधन रहा है। आगे दिया मोबाइल फोन सेवा सबसे अधिक प्रचलित है। गांवों और शहरों में एसटीडी सेवा उपलब्ध है। भू संचार के मामले में भारत एशिया का अग्रणी देश है और विश्व में दसवां स्थान है। भारत में रेडियो की शुरुआत उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में शुरू हुआ। भारत में टीवी की शुरुआत उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में शुरू हुआ। उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में डीडी दूरदर्शन खोला गया। रंगीन प्रसारण की शुरुआत उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में हुआ। परिवहन से भारतीयों की यात्रा सुलभ हो गई है। आगे दिया हुआ है, भारत में पाइपलाइन परिवहन का वर्णन करिए। इसका उत्तर हो जाएगा, वर्तमान समय में परिवहन के रूप में पाइपलाइन का महत्व दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है, जिसमें पाइपलाइन का प्रयोग पेट्रोलियम के साथ साथ गैस के परिवहन का उपयोग किया जाता है। भारत में पाइपलाइन तेल एवं प्राकृतिक गैस उद्योग पर निर्भर करता है। खनिज तेलों को पाइपलाइन द्वारा बड़े बड़े शहरों में भेज दिया जाता है। उत्तर पूर्वी भारत में दिगबोई से बरौनी एवं दहटिया।
तक पाइपलाइन की सुविधा है। भारत के पश्चिम में पाइपलाइन टांडा अजमेर होते हुए पनिये तक जाती है। आगे दिया हुआ है, भारत में विशाखापट्टनम, विजयवाड़ा एवं हैदराबाद के बीच पाइपलाइन की सुविधा है। देश में सबसे बड़ा पाइपलाइन लेहर कटिया सिलीगुड़ी में है। अब आगे है फ्रेंड्स पाठ के अंदर से जो कि महत्वपूर्ण बिंदु है जहाँ से कि एग्जाम्स में क्वेश्चन बनाए जाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स इसको देखते हैं। इसमें दिया हुआ है भारत में पांच प्रकार के पाइपलाइन हैं। पहला सड़क मार्ग, दूसरा रेल मार्ग, जल मार्ग और पाइपलाइन मार्ग। आगे दिया हुआ है भारत में तैंतीस लाख किलोमीटर लंबी सड़क है। जीरी रोड शेरशाह ने बनाया था। देश का सबसे पुराना रोड जीडी रोड है। अमृतसर से दिल्ली तक राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एनएचआई के नाम से जाना जाता है। दिल्ली से कोलकाता तक राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एन एच टू, यहाँ एन एच फर्स्ट होगा, एन एच टू के नाम से जाना जाता है। अमृतसर से कारगिल होते हुए भारत में सड़कों का विकास जो है फ्रेंड्स हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो की सभ्यता में मिलती है। आगे दिया हुआ है अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में सिपाही विद्रोह हुआ था। स्वतंत्रता के पूरे नागपुर सड़क योजना का जो है वितरण विकास किया गया है। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो हमारा चैप्टर था समाप्त होता है। साथ में हम लोगों ने महत्वपूर्ण प्रश्न को भी देखा। इकाई 4 परिवहन संचार एवं व्यापार। फ्रेंड्स हम लोग अगले नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे इकाई 5 के साथ। तो फ्रेंड्स जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को एक अच्छा सा लाइक दें और अपने दोस्तों में शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।